मोदी हमेशा नहीं रहेंगे, योगी हमेशा नहीं रहेंगे, तो ये हमेशा रहेगा।
अगर मंदिर है तो मंदिर ही रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं।
नमस्कार, मैं हूं प्रीति रावत और आप देख रहे हैं thenewsfifteen। काशी विश्वनाथ मंदिर और gyanvapi masjid के बाद owaisi के कई विवादित बयान सामने आए हैं, तो इस बार भी उन्होंने ऐसे ही विवादित बयान देकर फिर सुर्खियां बटोर ली हैं। तो उसी विवादित बयान पर हम लोगों से बातचीत करेंगे और जानेंगे उस बयान पर उनकी क्या राय है। owaisi ने जो बयान दिया है, ashoka को लेकर भी, जो हमारे सम्राट ashoka थे उनको लेकर बयान दिया था कि इन्होंने भी हज़ारों लोगों का कत्लेआम किया था, फिर उसके साथ साथ उन्होंने pushyamitra को भी जोड़ दिया कि उन्होंने भी बौद्ध मंदिरों को तुड़वाया था। इस पर क्या कहें?
देखो मैडम, मैं ऐसे नाजुक मामले में बोलूँगा नहीं, लेकिन मैं बहुत मशहूर इंडिया का पोएट हूँ, आरिफ देहलवी। ये जो मेरा इंटरव्यू देखेंगे यूट्यूब पे देखना, सत्रह हज़ार गाने लिखने का वर्ल्ड रिकॉर्ड है और मैं भाईचारे के गीत, मैं ये चीज़ें नहीं बतलाता, मैं शायरी में ढालता हूँ।
तो सर आप तो फिर बेहतर बता सकते हैं ना, शायरी में ही ढाल के बता दीजिए।
ये मैं एक दो रूप दिखलाता हूँ देश के और शायरी के। कहते हैं जहाँ ना पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे, जहाँ ना पहुँचे कवि रवि वहाँ पहुँचे कवि। अब मेरा एक गीत है कि हिंदोस्तां हमारा फूलों भरा चमन है, सारे जहाँ से न्यारा अपना हसी वतन है। अब उसमें एक शेर है कि नेहरू सुभाष गांधी टैगोर और तिलक ने जहाँ इसके वास्ते दी अब्दुल हमीद तक ने, इस पे ना आँच आए हम सबका ये जतन है, हिंदुस्तान हमारा फूलों भरा चमन है। अब दूसरा रुख देखिए आप, वो पहला हिंदुस्तान कहाँ, वो हिंद की पहली आन कहाँ, जो कल सोने की चिड़िया था उसकी आज वो शान कहाँ, वो पहला हिंदुस्तान का। एक शेर और पढ़ता हूँ कि सब हिंदू मुस्लिम अच्छे हों, सब सिख ईसाई सच्चे हों, प्यार दिलों में भरे हुए बूढ़े जवां और बच्चे हों, हम नफ़रत अगर करेंगे तो रब होगा मेहरबान कहाँ, वो पहला हिंदुस्तान कहाँ, वो हिंद की पहली आन कहाँ, जो कल सोने की चिड़िया था उसकी आज वो शान कहाँ।
तो, अ, सर owaisi जो हैं वो हमेशा विवादित बयानों में बने रहते हैं। अभी ताज़ा मामले का जो है, उससे पहले भी उनके बहुत सारे ऐसे बयानबाजी आए थे कि जो विवाद में बने हुए थे।
जी जी।
जैसे कि उन्होंने जब, अ, आपका ये जनसंख्या नियंत्रण पर कानून बनाया गया था, उन्होंने ये कहा था कि दो बच्चों का कानून बनाकर देखिए फिर हम देख लेंगे। इस पर क्या कहेंगे?
दो बच्चों का कानून बनना ही चाहिए क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो, ज़्यादा हो रही है और उससे देश की स्थितियाँ जो है बिगड़ती हैं उससे। तो ये अगर उन्होंने ऐसा चेतावनी जैसा माहौल उन्होंने कहा कि बना कर देखिए फिर हम देख लेंगे, तो ये उन्होंने देश को एक मतलब तरह से चुनौती दी है और उन्होंने गलत बोला। ये हमेशा ये और ये कंट्रोवर्सी खुद ही फैलाते हैं उल्टे सीधे बयान दे करके।
जैसे कि जो मंदिर मस्जिद विवाद ले लीजिए या कभी भी कोई हिंदू मुस्लिम का ही विवाद ले लीजिए, तो बात ये होता है कि आगे मामला जो कोर्ट तक जाएगा या बड़े अधिकारी उसको आगे जांच पड़ताल करेंगे, जैसे भी जो भी जांच सामने आएगी सबके सामने आ जाती है।
जी जी।
लेकिन उस बीच में जो भड़काऊ बयान आते हैं हर तरह के, अलग-अलग तरह के, तो उस पर क्या कहना चाहेंगे?
भड़काऊ बयान तो उनको देना ही नहीं चाहिए क्योंकि ये सेक्युलर देश है और प्रजातंत्र से मतलब चलता है और उनको असल में हिंदू मुस्लिम यही लोग करते हैं, समझे? जबकि हमारी
क्योंकि देखिए, अगर कोर्ट के फैसले की बात करूं या आ, ये या आ, मंदिर मस्जिद का विवाद की बात करूं तो यहाँ पर सर्वे होना था। सर्वे में एक पक्ष जो था वो रुकावट डाल रहा था।
हाँ।
तो हिंदू मुस्लिम वाला एक जो बात आप बोल रहे हैं, तो हमारा तो पक्ष ये था, मतलब कि आगे जांच पड़ताल कीजिए, जो भी होगा सामने आएगा।
जाँच पड़ताल जी जी जी।
तो पक्ष को जो जो रुकावट बन रहा था, कहीं ना कहीं तो मसला था ना कुछ।
मसला था, क्यों नहीं था मसला, क्योंकि जो वो हमारे मंदिर है ज्ञानवापी और उसको पुराने औरंगजेब या पुराने शासकों ने तोड़कर उसको बनाया है, तो आज हमें अगर उनको लेना है तो मिलना चाहिए हक, क्योंकि उन्होंने तोड़ा है तो मंदिर।
सर देखिए, मिलने हैं नहीं मिलने की बातें तो बात में आ जाती, जांच तो होना चाहिए ना।
और ये जांच में हाँ, बाद में आ जी जांच होना चाहिए, बिल्कुल जांच होगी और उसमें सुप्रीम कोर्ट न्यायालय जो है उसको न्याय करेगा और उनको भी न्याय मिलेगा, ऐसी बात नहीं है। अगर उन्होंने पूजा नमाज अदा जी जी न्याय मिला है उनको, ढाई एकड़ ज़मीन से पाँच एकड़ ज़मीन दी गई है, तो ऐसे ही इसमें भी उनको न्याय मिलेगा।
कि राम मंदिर में भी उनको न्याय मिला ही था।
सरकार हमारी ऐसा करेगी दोनों पक्षों को सुन करके।
काशी विश्वनाथ मंदिर मुद्दे पर ओवैसी जी ने जो बयान दिया था कि एक मस्जिद हम खो चुके हैं, दूसरी मस्जिद नहीं खोएंगे, और इसके साथ भी बहुत पहले भी उनके बहुत सारे ऐसे बयान हैं जो विवादित रहे हैं, तो उसके लिए क्या कहेंगे आप?
देखिए जी, सब मिलजुल कर रहना चाहिए, मेरे तो हिसाब है। अगर सच्चाई निकले तभी कुछ कर सकते हैं।
सच्चाई सच्चाई निक, सर्वे में निकली तो है, साक्ष्य निकले हैं और कहते हैं शिवलिंग जो है वो निकला, लेकिन ओवैसी जी ओवैसी लेकिन ओवैसी ने उस पर भी ये कह दिया है कि वो शिवलिंग नहीं फव्वारा था।
सच्चाई निकले, सच्चाई के साथ होना चाहिए। अच्छा, नहीं तो ठीक से जांच कीजिए, जांच तो करना पड़ेगा ना, जो सही लगे वो करो।
लेकिन जांच में भी तो एक पक्ष जो था वो रुकावट डाल रहा था, रोड़ा बन रहा था ना जांच में भी।
नहीं, जांच में एक जांच में ख़राब होगा, दूसरे तीसरा चार बहुत जांच करा दिए, हर तरह से इन्फॉर्म पूरे पूरे दवा के साथ कीजिए, तो क्यों ऐसे होगा? न मुस्लिम मस्जिद टूटेगा, न मंदिर आएगा, नहीं कुछ होगा। अगर मंदिर है तो मंदिर ही रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, मस्जिद है तो ऐसे भी ज़बरदस्ती झूठ बोलकर किसी को ये नहीं करना है।
आ, सर ओवैसी जी ने पहले एक बयान दिया था, मोदी योगी हमेशा नहीं रहेंगे, उस पर आपकी राय जानना चाहती हूँ।
मोदी हमेशा नहीं रहेंगे, योगी हमेशा नहीं रहेंगे, तो ये हमेशा रहेगा? भाई ये बताओ, ओवैसी हमेशा रहेगा क्या? मतलब किस चीज़ पे बयान दिया था?
उनका बयान जो ये था कि जैसे मोदी योगी बहुत सारी चीज़ों के फैसले लेकर आए थे और जनसंख्या नियंत्रण को भी लेकर आए थे, तो इस पर उन्होंने एक जो था कमेंट किया था कि मोदी योगी हमेशा नहीं रहेंगे।
देखिए, ये राजनीतिक मसला है, देश का प्रधानमंत्री है मोदी जी, जो भी फैसला ले रहे हैं देश हित में ले रहे हैं। वो क्या देश का हिस्सा नहीं है क्या? ये owaisi देश का हिस्सा नहीं है? उनके भी हित में तो फैसला है ही।
लेकिन जब भी देश के हित के फैसले की बात की जाती है, वो मुद्दा पलट कर दूसरी तरफ लेकर चले जाते हैं। जैसे जनसंख्या नियंत्रण की बात करूं, जनसंख्या नियंत्रण का जब कानून बनाया गया था तब भी owaisi का बयान आया था कि आप कानून बनाकर देख लीजिए दो बच्चों के लिए, बाकी हम देख लेंगे।
असल में वो डीपली डिप्रेशन में है, उसको समझ में नहीं आ रहा है कि बोलना क्या है। भाई जनसंख्या नियंत्रण कानून होना चाहिए, ये तो आम जनता जानती है, सबको पता है कि दुनिया जानती है कि भाई जो कानून आ रहे हैं उन पे लागू होना चाहिए, सब कुछ लागू होना चाहिए। बाकी owaisi की बात करके टाइम ख़राब करने वाली तो मेंटल किस्म का
नहीं नहीं, अभी अभी वो तो ठीक है, लेकिन जब वो बयान देते हैं तो एक तरह से विवाद बढ़ता है एक पक्ष में।
लोगों को
और अभी जो उन्होंने जो अभी ताज़ा बयान दिया है, उन्होंने जो हमारे जो सम्राट ashoka हैं और pushyamitra, उन पर भी विवादित बयान दे डाला है कि उन्होंने भी कत्लेआम किया था, उन्होंने भी बहुत मंदिर तोड़े थे। तो उसके लिए जो बीजेपी सरकार है, जो आरएसएस है, वो चुप्पी क्यों साधे रहती है, उस पर क्यों नहीं बात करती?
इनको इतिहास का नहीं पता। इनसे अब owaisi जी के बारे में देखो, मैं सही बताऊं तो आपको, मैं owaisi जी के बारे में बात करके ना, owaisi के बारे में बात करके हम अपना टाइम ख़राब कर रहे हैं। वो तो एक तरीके से मेंटल केस है। असल में इसका अगर दो तीन पीढ़ी के बारे में पूछ लो, ये खुद ही पता चल जाएगा ये कौन से उससे हैं। ये खामा खाई की दवाई देते हैं कि मतलब कि भाई हमें हमें ये करना चाहिए, हमें वो करना चाहिए। ये ये मुसलमान भी नहीं है, ये तो खामा खाई के उनका जो है वो बना फिर रहा, मसीहा बना फिर रहा है। इसको यही नहीं पता कि मैं बोल क्या रहा हूँ। असल में डीपली डिप्रेशन में इसके विषय में बात करनी बेकार है।
अभी ताज़ा मामला आपको पता ही होगा, मंदिर मस्जिद पे बयान दिया है और अब सम्राट ashoka pushyamitra जो सम्राट रहे हमारे राजा रहे हैं, तो उनके ऊपर भी उन्होंने विवादित बयान दे दिया। लेकिन उसके साथ साथ जो पहले के बयानबाजी की अगर मैं बात करूँ तो उन्होंने एक बार ये भी कहा था कि बीजेपी को सिर्फ मुगल ही दिखाई देते हैं, तो इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, वो तो ये भी कहते हैं कि बीजेपी हिंदुत्व की पार्टी है और हिंदुत्व के लिए काम कर रही है। दूसरी बात ये कि जितने भी मुद्दे उखड़ रहे हैं, कहीं ना कहीं ओबीसी उस मुद्दे को याद दिलाते हैं बीजेपी को और हिंदू संगठनों को, तभी इस मुद्दे को उखाड़ा जाता है। कुतुब मीनार का मुद्दा हो या ताजमहल का मुद्दा हो, आगरा वाले
मतलब अपने पैर पे खुद ही कुल्हाड़ी मारना।
खुद ही गुलानी मारते हैं। लेकिन देश में जो मुस्लिम समुदाय हैं वो भी जानते हैं कि ओबीसी अपनी पॉलिटिक्स जताने के लिए या समाज में या देश में आगे अपना नाम कमाने के लिए ऐसे कमेंट करते हैं, ऐसी बात बोलते हैं। तो इसीलिए आप देख रहे होंगे कोर्ट ने कुतुब मीनार पर भी मुद्दे की बात कही है कि इसको भी कहीं ना कहीं सुनवाई होनी चाहिए, इसकी छानबीन होनी चाहिए। ताजमहल को भी बोला है। तो कहीं ना कहीं ये कहा जाता है कि ओबीसी जो हैं वो अपनी बयानबाजी में हैं, इसीलिए मुस्लिम समुदाय के सगे नहीं हैं। कुछ मुस्लिम समुदाय हैं जो उनको सगा मानते हैं, वरना भारतीय जनता पार्टी की बात करें करना नहीं चाहिए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी हिंदुत्व की पार्टी भी है, मुस्लिम समुदाय की भी पार्टी है, उसमें मुस्लिम समुदाय के भी दिग्गज नेता हैं। आप जानते होंगे शहनवाज हुसैन जी को, जो बिहार के अभी वो मंत्री बने हुए हैं। तो तमाम ऐसे नेता हैं जो मुस्लिम समुदाय से, और मुस्लिम समुदाय का भी सपोर्ट भारतीय जनता को पार्टी को मिलता है, ऐसी बात नहीं है।
तीन तलाक का मुद्दा ले लीजिए आप।
जब से तीन तलाक का मुद्दा खत्म किया है तब से मुस्लिम समुदाय की जो महिलाएं हैं वो,
लेकिन लेकिन उस पे उस पर भी तो ओवैसी ने यही कहा था ना कि ये तीन तलाक तो सिर्फ बहाना है, जो आ, कानून जो हटाया गया था तीन तलाक का वो शरीयत है निशाना।
मैडम भारतीय जनता पार्टी या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या गृह मंत्री अमित शाह की कौन सी बात पे वो सहमत रहते हैं, आप बताइए मेरे को। कोई भी बात, क्योंकि आपको पता है, जनता भी जानती है, देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या गृह मंत्री अमित शाह, भारतीय जनता पार्टी जो भी काम कर रही है हिंदुत्व के लिए काम कर रही है या मुस्लिम समुदाय के लिए काम कर रही है, उनको नहीं दिखता कुछ भी। उनको कभी दिखा? उनको अगर दिखा होता तो एक बार भी वो मीडिया के ज़रिए या किसी वीडियो में ये बोल देते कि भाई ये वाला मुद्दा आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने और गृह मंत्री अमित शाह जी ने अच्छा किया है, ये काम अच्छा किया है, तो दिखता ही नहीं है उनको। और कहीं ना कहीं अपने पैरों पे खुद कुल्हाड़ी मारते हैं।
जैसे कि अभी अपने बीच में एक जिक्र किया था कि खुदाई होती है जब मंदिर मंदिर का जो भी सर्वे किया जाता है, लेकिन उस खुदाई के लिए भी ओवैसी ने कहा कि मोदी के घर की भी खुदाई करवाए आप तो वहाँ मस्जिद मिलेगी।
नहीं, नहीं तो मोदी के घर में खुदाई कराइए, मस्जिद मिलेगी, कोई किलो मिला बताइए मेरे को। जितने भी मस्जिदों की बात कही है उन्होंने, उन्होंने इस मुद्दे को खड़ा है, कही है, चाहे कुतुब मीनार हो, चाहे ज़माने के मंदिर की मूर्तियाँ रखी हुई हैं वहाँ पर है। मोदी जी के कहीं गेट के बाहर मंदिर रखा हो तो बताइए आप मेरे को, कहीं मूर्ति। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं वो इस देश के, उनकी चाहे कोई भी विरोधी पार्टियाँ हो, हर पार्टी को सम्मान करना चाहिए, हर नेता को सम्मान, जब तक वो गद्दी पे हैं, ठीक है ना। और कहीं ना कहीं हिंदुत्व की नहीं, वो सब पूरे देश के बारे में आप खुद जानती है मैडम, पूरी मीडिया जानती है, पूरा देश जानता है कि वो कहीं ना कहीं देश हित में काम करते हैं, चाहे वो सेना की बात करें और तमाम ऐसे कार्यक्रम है, चाहे मुस्लिम समुदाय का कार्यक्रम किसी, वो हर कार्यक्रम में सम्मिलित होते हैं और उसी कार्यक्रम की वेशभूषा वो पहनते हैं। तो कहीं ना कहीं मैं नहीं मानता कि वो देश के विरोधी काम कर रहे हैं, देश हित में ही काम कर रहे हैं। ओवैसी जी को इस चीज़ को समझना चाहिए और उनका धन्यवाद कहना चाहिए कि ऐसे प्रधानमंत्री हर बार मिले।
हमने ओवैसी के विवादित बयानों पर लोगों से बात की, लोगों की अलग अलग प्रतिक्रिया आई और जहाँ तक लोगों ने जो समझा है, लोगों की जो राय आई है वो ये है कि ओवैसी जो है कभी भी मोदी सरकार या बीजेपी सरकार के किसी भी कार्य से खुश नहीं है। और लेकिन रही उनके विवादों विवादित बयानों की, तो उसको नज़रअंदाज करना चाहिए, क्योंकि अगर जो प्रधानमंत्री हैं देश के नरेंद्र मोदी, वो देश हित में पूरी दुनिया के लिए, पूरी जनता के लिए, सभी के लिए एक अच्छा और नेकी वाला काम कर रहे हैं।